नमस्कार दोस्तों जैसी कृष्णा त्वागत है आप सभी का SSC अड़ा 24-7 पर तो आपके SSC GD के लिए जो हमारी हिंदी बिसे की सरंकला चल रही है ठीक है जो हमारी क्लास चलती है सुभा 9 बजे उसी में और उसको मदद करने के लिए और उसके सहायक आपके एक सरंकला हम औ और एक अलग तरीके से नई तरीके से पढ़ने का प्यास करेंगे तो आज मैं आपको बताऊंगा पर्याइवाची सब्द पर्याइवाची बिलोम यह आपके टॉपिक होने वाले हैं और इनको हम सामानने ते बेटा क्या करते हैं इनको हम याद करते फिरते हैं या सामानने बासा में मैं कहूं, तो हम इसको रटते हुए गूमते हैं, ठीक है न, तो तो मैं इसको रटना ना पड़े, याद इनको या ना करना पड़े, यानि कि अगर हम इसको समझ करके एक सर बात कर सकें, जिससे हमें अगर ये स्मृति में भी रहें, तो लंबे समय से रहें, यानि क पर्याय वाची को सीखने का थोड़ा सा एक अलग डिफरेंट तरीके से सिखाने का यहाँ पर मैं आपको प्रियास करूँगा जिससे यहाँ पर आपको रटने वाली जो विदी है उसको छोड़ करके समझने के स्तर पर काम किया जाए तो इस्टार्ट करते हैं सर इस रंकला को दो सब्दों से मिल करके बना हुआ है पर्याय वाची आपका देखिए पहले पर्याय वाची पर्याय का मतलब होता है बेटा समान ठीक ना पर्याय का मतलब क्या होता है समान होता है और वाची का मतलब है बताने वाले या अर्थ देने वाले इसी प्रकार से इसके लिए एक के माद्यम से अर्थ समझोगे अच्छे से काम हो जाएगा चंद्रमा के पर्याइवाची पर बात कर रहे हैं हम शुधाकर ठीक है न सुधाकर देखिए सुधाकर सुधा कहते हैं अम्रित को अम्रित को जो संभव करता है वो चंद्रमा इसी प्रकार से चंद्रमा का एक और पर रहे बाची है सूर्य का क्योंकि वो दिन को संभव करता है ऐसे समझो चीज़ों को ठीक है ना अमरित रश्मी वहे जो अमरित रूपी रश्मियों यानि कि किरणों वाला है रश्मी का मतलब क्या होता किरण अर्थ तुम है पता है तो तुम अपने आप निकाल लोगे ठीक है ना रश्मियों का मतलब है किरण वहे जो अमरित रूपी रश्मियों यानि कि किरणों वाला है उसकी किरणे कैसी है अमरित के समान है वो चंद्रमा है, अम्रित रश्मी, आगे ध्यान दए गई सब, तमो हर, अरे कुछ नहीं है इसमें, तम का मतलब है अंधेरा, और हर का मतलब होता है, हरने बाला, अगर सब्दों का अर्थ पता है, मैंने क्या बताया है, पर्याइबाची, बिलो, मनेकार्थी, जो रात्री का स्वामी है, वो चंद्रमा, ये हो गए पर्याइबाची, तब कुछ भी कहलो, सुदाकर, अम्रित रश्मी, निर्राक निसाकर, तमोहर, छपानाप, और देको सर इसी परकार से, अत्री जैस को कहा जाता है, अब्दिज कहा जाता है सर, अम्रित का जो अंस है, उडू पती, उडू कहते हैं नच्छत्रों को, नच्छत्रों का जो स्वामी है, उददी सुथ, ठीक है न, हावई, ओश दीस, ओश दियों का जो स्वामी है, हिम को करने वाला, हिम का अंसु जो है, हरिरांक कहा जाता है इसको, इसी परकार से क्या कहा जाता है, सुधा रस् कुमुदों का क्या हैfree बंदू है कुमुदनी पती कुमुदनीों का स्वामी है छपाकर तो अवे आई गया था छायांक they are तारकेषवर ताराधीश तारव का स्वामी तारानाथ तारों का जो नाथ है तारों मतलब नच्छत्र जो भी है तारे जो भी है गरे ठीक है ना तारा पती तुशार रस्मी बरफ के समान जिसकी करने है तुशार का मतलब क्या होता है बरफ अर्थ समझो ठीक है ना नच्छत्रनात निसा रात को संभव करने वाला निशी नात रात का स्वामी निशी का मतलब रात महताव है म्रग लांचन है तोश आकर है जिसमें दोश लगाया गया है तोशार आंसू है ददीसुत है म्रगांक कहा जाता है इसका नाम पड़िया है ससधर ठीक है ना? ससांकादी तो यह क्या होगा है? चंद्रमा के पर रहाए बाचि होगा चीजों के अर्थों को सम्झो तब आगे बढ़ाओ चलो एक और करते है इसी प्रकार से आगे चलते हैं ठीक है न? हाँ भई किसके पढ़ते हैं रावड के इसी प्रकार से में बीच बीच में इस स्रंखला लाया करूंगा जो मैं हिंदी के अंतरगत आपके लिए कुछ महत्पूर निकाल के ला सकता हूं जिससे आपको पढ़ने में याद करने में थोड़ी और आसानी हो तो मैं ये स्रंखला बीच बीच में आपके लिए लाया करूंगा ठीक है ना सुबह मेरी किलास चलती है नौ बजे आपके ससी अड़ा 24-7 पर ससी जीडी में वहाँ पर मैं जुड़ता हूं आपके पूरे पा गर्वा मतलब जिसकी अरे दस मुखें तो दस ही गृवा होंगी दस किरीव किसे का जाता है सरावड को का जाता है लंका का जो स्वामी है लंकेश इस का मितलब ह हर समय भगवान नहीं लेना है लक्ता ना लंका का जो शवामी है उसे क्या लान। लंका पती, लंका का पती, पती का मतलब । दनवजेस दनुजों का जो ऐस है रात चसों का जो स्वामी है निसा चर पती निसा चर किसे कहते हैं देखो मैंने का ना अर्थ पता होगा तो सब काम हो जाएंगे निसा कहते हैं रात को चर का मतलब घूमने वाले तो निसा चर रात में कौन घूमते हैं तुमने का सर रात में तो राक्षस घूमते हैं राक्षसों का पति यानि की जो स्वामी है ठीक है न वो कौन है वो रावड है दश मात दस माते जिसके हैं देखो दस मात दस मौली अर्थियाद रखो मौली का मतलब होता है सिर दस सिर जिसके सरम कैसे मालने सिरे और कहीं कोई कनेक्ट कर सकते हो कि बिल्कुल होता है एक पर्याई बाची देखो इसी परकार से कैसे मिलेगा चंद्र मौली मौली चंद्रमा जिसके मौली सिर पर है ये बगवान सिर का पर्याई बाची हो गया चंद्रमा किसके सिर पर है वो बगवान सिर के पर है इस चीज को समझो ये पर्याई बाची बिलूम कभी रटे नहीं जाएंगे इनमें जो इस परकार की तथ्थे कंसेप्ट है उनको समझो ठीक है ना दस वदन अरे सर दस बदन कैसे हो जाएंगे अरे वो बदन अलग है इस बदन का मतलब होता है मुक तो जिसके दस मुक है और जो बदन तुम समझ रहे हो वो बदन है ये वाला इस बदन का मतलब होता है सरीर ठीक है ना ये दस वदन है अरे सर कोई और है क्या? बिलकुल है इसी प्रकार से पर्र्यायवाची मिलता है तो मैं गजवदन आती का मुख जिसका है भगवान गड़े इसका पर्र्रणीवाची है दस शिर सीधा लिखा हुआ है दस शिर्जिसके है दस सीरस हो गया दस सीरस हो गया ठीक ना लंकानात, लंकापती, लंकाधिपती, लंकेश, लंकेश्वर, सभी क्या हैं, ये रावड के पर्रयाईवाची होंगे, किसके होंगे आपके, रावड के पर्रयाईवाची आपके हो जाएंगे, तो ये मैंने थोड़े से दो पर्रयाईवाची आपको अलग तरीके से समझाने का प्रयास किया और भी थे इसी परकार से मैं आगे भी आपके लिए स्रंकला लेकर के आता रहूँगा आज मैंने आपको पहले दिन बताया है तो आप एक बार कमेंट के अंदर जरूर बताएंगे ये स्रंकला कैसी आपको लगी इसी प्रकार से परिक्षा तक मैं आपके लिए बीच बीच में ऐसे छोटे छोटे क्लासे लेकर करके आऊँगा जिसमें मैं आपको कुछ समझ अलग से विक्सित कर सकूँ कि चीजों को कैसे आपको पढ़ना है ठीक है अभी एक दो क्लास में और अभी पर्याय बाची की लगाऊंगा इसके बाद में और भी आपके कंसेप्ट है जिनको आप ऐसे सीख सकते हो ट्रिक से या अलग तरीके से वो मैं आपके लिए निकाल करके लाता रहूँगा ठीक है न मैं ले करके तो बहुत आया था लेकिन समय थोड़ा सा हमारे पास अभाब है देखिए आपका इससी जीडी का एक्जाम होने वाला है तो उसके लिए बर्दी 4.2 यह बैच आपका बिलकुल फ्रेस नया बैच आ चुका है तो जब तक हमारे फॉर्म फिल होंगे कंप्लीट फाउंडेशन बैच है शत्ताइस ऑक्टोवर से आपका इस्टार्ट होने वाला है तो जब से हमारे बैच इस्टार्ट होंगे जब तक मतलब लोग जागेंगे सो करके तब तक हम क्या कर चुके होंगे मौक, MCQ उन पर बात कर रहे होंगे इसमें पूरा आपको म काम है उनके लिए आपको क्या करना है आपको अड़ा 247 की मोबाइल एप्लिकेशन डाउनलोड करनी है यहां पर लिंक लगा हुआ है या फिर आप क्या कर सकते हैं सीधे की सीधे डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से जब जाओगे न कुछ हैसा खुलेगा इसमें जाना अल कोर्सिज में है ठीक है यह सेंट्रल जो गवर्मेंट के एक्जाम है इसमें जाकर के स्सी मिलेगा स्सी के अंतरगत आप देखेंगे स्सी जीडी ठीक है तो यह दिखें आपको बर्दी 4.0 सर यह 599 का आपको दिखाई दे रहा है इतने का ही मिलेगा क्या पहले तो यह द सेडूल आप देख सकते हैं सेडूल भी आपको मिलेगा कि कौन सी क्लास किस दिन स्टार्ट होगी कब क्या है कौन कौन से टीचर पढ़ाएंगे सब कुछ प्रॉपर जानकारी यहां पर आपके लिए दी गई है कितनी जो है कितनी सीट है क्या है पूरी की पूरी एक्जाम क यहां लगा देना तो 151 से कितने का देख रहा है 5 5430 ठीक अना एड़ कुछ कौन और लगा दोगे एक ऑप्र यह ह्यां आपको आपको प्राम्लोड करने से मिलेंगे तो यह और भी प्राइश डाउन हो जाएंगे तो उमीद करते हैं सहसन आपको पसंद आया होगा तो कमेंट के माद्दियम से अपनी राए जरूर रखें तो मिलते हैं सर्थ सुवे 9 बजे जो हमारी किलास होती है उसके अंतरगत तब तक के लिए सभी बच्चों को नमस्कार जैसी कृष्णा